नमस्कार बिहार मितला नियूज में आपका स्वागत है मैं हूँ तलत परवीद आजकल धारमेक संस्थाओं के द्वारा महायग रुद अविशेक का आयोजग बड़े पैमाने पा किया जा रहा है ताकि इस बिहार को गर्मी से निजात मिल सके और शिव मौनसून से किसानों को लाव हो सके इसी किसा दर्भंगा के बहादुर प्रखंट के खराजपुर गाउं के खराजठाकुर और शिवशक्ती धाम में नो दिवस्ये शिरी शिरी 108 शिवशक्ती महायग का शुभारम काफी जोश और उमंग के साथ हो है इस महायग अस् पूरे गाउं को शुशोभित कर दिया इस धार्मिक अनुस्थान से खराजपुर ही नहीं आसपास के दर्जनों गाउं गुज उठे पेश है एक रिपॉर्ट कि यहां सिवसक्ती महा जग का योजन हमारे गाउं खराजपुर में हो रहा है नौ दिवस्ये है और चाम में पांच बजे से चो बजे विद्वत जन का खंभासन होगा और उसके बाद चो बजे से देवी महाप पुरान देवी भागवत का तथा साम में होगा नत्मत नरायन जी ब्याज जी द्वारा यही प्रोग्राम है नौ दिवस्ये काज ग्रम है आज से 28 तारिक को खतम होगा भी सर्जन होगा है इसमें उद्गातन में जग मंदप का उद्गातन किये हैं संस्कित कामेशर सिंग संस्कित विश्विद्याले के पति सचिनात जहाजी द्वारा उद्गातन हुआ है साथ में ग्राम पंचाइद की मुख्या रिना देवी जी भी थी और साथ में ग्रामिन भग्जन लोग भी थे उनके द्वारा उद्गातन सत्क हुआ है असपास के लोगों को अब क्या आःवान करना चाहेगे उनसे यह तो कलोव चंडी महेश्वरा पारवती और महादेव का यहां पर आःवान क्या जाएगा और इसे प्रक्रित बचे प्रक्रित ऐसे बचे इसी के चलते यह जग हो रहा है इस जग में भाग लें जादे से जादे और हवन पूजन होगा नौदीन उसमें जितना भी सरधालू है वो भाग लें यही मेरा निवेदन है मुख्या प्रतिनी जी खराद को इस जग में आये हैं इसकी कुछ भी सिस्ता बतलाए है अई ठाम शिवशक्ती जग्य भार होल है बड़त्पई कार्ज भार होल है कली जुग में भगबती और महादीब यह दुनू के आराधना से सरलता पूरुबक लक्ष के प्राप्ति क्याल जा सकाई है हमर जी समाज हमर जी प्रकृति एकर जी संतुलन से जग्य रखई है मेघ बने चे और मेघ से बर्खा होई चे बर्खा से अन आदी उत्पन होई चे आ तैसे लोग कल्यान होई चे तो एकर पूरा प्रकृति जे चे तका सुब्वे बस्तित करें ले समाज के सुब्वे बस्तित करें ले जग्य के आवसकता चे आई प्रकार के जग्य भार होल ह महान भिदवान सब कास्राइए यह रहा है, और वो ढूर्डक सफल रहा है जरूर है हम कामेश्वर सिंग दर्भंगा संस्कृत विश्विद्याले दर्भंगा में चाहिए। इस प्रकार का आयोजन होते रहना चाहिए। इस प्रकार के आयोजन से हमें प्रजामें शांती, सुख, सोमनस्त की बातावरण रहता है। और यग्य के द्वारा हमें सब कुछ सर्वसाधन संपन हम हो सकते हैं। यग्य ऐसा चीज है जिसके द्वारा हम इस्वर से तादात्मी करते हैं। हम अपने भाई चारा में एक एक बाकिता रख सकते हैं और जब सुमन सिर है सब का मन एक जुटा रहे तो कल्यान में कोई बाधा नहीं है देश की उन्यत में कोई बाधा नहीं है इस जगी की सफलता अवस्य है इसे बायू मंडल प्रकृती पर प्रभाव परता है जिससे की हमारा प्राकृती जो अभी हम लोग देख रहे हैं कि ग्लोब भार्मिंग के चलते उसी थो रहा है अगर इस तरह का इस तरह का अगर कार्जक्रम किया जाए जैसे पुर्व में हमारे रिशियो मुनियों के दुबरा किया जाता था तो निश्यत रूप से हमारा हमारा देश सम्रीदी होगा मानव कल्यान के लिए होगी और जग होगा तो सोहाविक है कि अक्षी बर्सा होगी तो कि इसका जो वास्प है धुआ है जिससे हम लोग करते हैं वह लखडी के उससे एक जो प्राकृति में बाताबरन बनता है उसका जो वर्सा होता है वह अम्र परिबार में खुसाली समाज में खुसाली आता है हम सम्रीद होते हैं हमारा देश सम्रीद होता है और मानव के लिए एक बहुत ही जिस तरह से आज आहिंसा परक है उसको सांती मिलती है मानव की इकास के लिए मानव की बुद्धी में भी दाश होता है समाज की कल्यान के लि शिवसक्ति महायग्य का आयूजन अखराजपूर गों में किया गया है। यग्य जो है प्रमुखरूप से सामाजिक समरस्ता का प्रतीक है। श्ता का प्रमुख अंग यग्य को माना किया है। आज से 37 तारिक तक यहां महायग्य आयूजित है। जिसमें मिठला ही नहीं। देश के ख्याती लब्ध विभिन सास्त्रभिद्धा पंडितों के द्वारा यग्य में आहुती दी जाएगे। और देश के एकता और अखंड़ता के लिए आहुत इस यग्य में स्तरधा पुर्वग मनोजूग से सब्सक्राइब। डॉक्टर राम शिवग्जा रामेश्वर लता संस्कित महाविध्या लेके सहयक प्राज़त। यहां स्री एक सो आठ शिवशक्ति महायग्य भैरावनाथ खराज ठाकुर के प्रांगन में, खराज़पूर ग्राउम में करिब 42 साल के बाद इस यग्य के आयोजन भरहलाईच इपूरा खराज़पूर समाज अपन तन मन धन के साथ अयोग इजग करावों के लेल ततपर आई खराईच और इमिधला के नगरी में जतेक लोक्षै उनका हम आर्दिक अभिनंदन करेच यह श्वागत करेच यह कुछ योग परश्ट तो अई एरिया के गाउगाउग के पंडित सब के बुलैल गिला कई ग्राम के पंडित अईथन अलचए डिकाई बेदों के घ्याता सब अईथन पहुंचला है जिनकर हम आर्दिक स्वागत करेच श्याएं उनका सब के लिए पूजा अस्थल में पंडित चाहिए वो सब फलहार को को नौ दीन तक इठन रहता अता थाई 27 तारिक को कर जे समापन समा रो है ओकर बाद हम अई कार्ज सो निर्वित है नहीं तो नौ दीन तक हम लगातार अई कार्ज में अपन तन मंधन के साथ अई में हम लागा लगा प्रोग्राम में देवी भागवद है तक है था बाच्रकता अधा बंजता इस यह थिए हमें चीक्राज करता है यह हमर प्राधिकारी ची हम सब दिन रहत इत्म लागल अधिए भगवान से यहां अब्वह चीजर दापुरवक जग के आईवोजन भजा जे निर्भिक्ड आपन जे सही ओग भागी दारी बने जगे के सब आई उजन होया हमर्ण सब कामना है आपन जत्ते पताधी कारी छाइथ सब हीरल चाहत तलमन नदाई सब लागल चाहत और हम बीट बेशकी काव जगे आई उजन भौर होला है कर समाप्ति बरियां सब हो जा यहां हमर सब के परकामना है